हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं Sarla इंटीरियर टैरो रीडर में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ। और इस रीडिंग का जो थीम है ये यूनिवर्स अर्जेंट मैसेज है कि अभी अभी आपको क्या जानना ज़रूरी है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि बहुत करंट के ये सिचुएशन मैसेज है यहाँ पर, जिसकी करंट सिचुएशन में यूनिवर्स कुछ मैसेज देना चाहते हैं, ठीक है। और ये रीडिंग उन्हीं तक ही पहुंचेगी जो जो वाकई में जिसे इस रीडिंग की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, ओके। तो ये टाइमलेस रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, और जब भी आपके सामने ये आती है तब भी आपको यहाँ पर यूनिवर्स आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, आपको कुछ बताना चाहते हैं, जो स्ट्रांगली मुझे यहाँ पर फील हो रहा है, ओके। कैंडल वैक्स रीडिंग है, आप सभी को पता चल गया होगा, इंट्यूशन से की जाती है, तो प्लीज़ यहाँ पर अपनी अपनी सिचुएशन से मैसेज ले लेना, जो मैसेज रेजोनेट हो जाए उसे रख लेना, जो नहीं होता है उसे जाने देना, ठीक है, वो किसी और के लिए होंगे फिर, ओके। और thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। बहुत बहुत प्यार भरा वाला thank you, thank you, thank you so much. और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हो, ओके। तो बिल्कुल यहाँ पर आपको, मुझे ऐसा लग रहा है ना, यूनिवर्स यूनिवर्स जैसे बहुत कुछ आपको रेडी होने के लिए बोल रहे हैं, रेडी रहना है आपको। बस मुझे ऐसा लग रहा है ना कि बहुत कुछ चीज़ें होने वाली हैं आपकी लाइफ में, बस रेडी होना है, ओके। और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो, और अपनों के साथ जिसे भी आपको लगता है कि उनके साथ शेयर करने की ज़रूरत है तो उनके साथ भी आप शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए। Thank you universe, thank you so much, okay. First message मुझे यहाँ पर यही मिल रहा है कि कोई अपनी आवाज़ को, जैसे आपकी आवाज़ दबी हुई है, शायद आप लाख कोशिश कर रहे हो उठाने की, या बुलंद बुलंदियों पर आप अपने आप को पहुंचाना चाहते हो, आप अपने आप को खुलकर दिखाना चाहते हो, बोलना चाहते हो, या आपके थ्रोट चक्रा से रिलेटेड कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहां पर आप अभी तक, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि बहुत दो चीज़ों में जगलिंग चल रही थी आपकी, ठीक है। तो वो सब चीज़ें, वो उस चीज़ से आप ऊपर की तरफ यहाँ पर उठने वाले हो। मुझे यहाँ पर आपका साउंड साउंड की बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है कि आपका आपकी आवाज़, आपका थ्रोट चक्रा, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कोई यहाँ पर सिंगर है, आपके जो कहते हैं ना कि स्वर, आपके जो स्वर होते हैं ना वो बिल्कुल सटीक बैठने वाले, किसी के लिए यहाँ पर ये मैसेज है, ठीक है। तो यहाँ पर आप, और यहाँ पर बहुत से कि यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है आप सभी के लिए यहाँ पर कि इन सब चीज़ों के लिए आपको रेडी रहना। रेडी यहाँ पर किसी किसी के लिए ये भी मैसेज आ रहा है डियर कि आपको यहाँ पर बहुत सारी सोल्स है जिसे मैं देख रही हूँ कि आपको रेडी रहना है। ये अभी जो आप रीडिंग देख रहे हो इस वक्त, यहीं से आपसे बहुत मेजर चेंजेस, मेजर बदलाव यहाँ से हो सकते हैं। अब ये रीडिंग आप कल देख रहे हो या दस दिन बाद देख रहे हो, जब से ये रीडिंग देखोगे उसी के बाद से आपकी लाइफ में यहाँ पर चेंजेस होने लग जाएंगे। ये स्ट्रांगली स्ट्रांगली यहाँ पर यहाँ पर किसी का बहुत थ्रोट चक्रा ब्लॉक है, मेरे मेरे थ्रोट चक्रा पर भी यहाँ पर इफेक्ट आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपका ओपन होने वाला है, आप यहाँ पर बुलंदियों को छूने वाले हो, या आप आप अपने यहाँ पर आप अपने आ, बोलने की, जैसे बोलने की कला होती है आपके अंदर, जैसे कला, ये भी एक कला है कि किस तरह से बोलना है या शब्दों को किस तरह से रखना है कि सामने वाला हमारी भावनाओं को समझ जाए, सामने वाला हमें बहुत ज़्यादा अलग उसमें देखे, ठीक है। तो आपकी वो जैसे उस उसमें आप मजते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हो, ओके। बहुत सारी चीज़ें मुझे यहाँ पर ये नाइन नंबर बन चुका है, नाइन के अलावा ये दूसरा शेप भी ले रहा है, तो बहुत कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में कंप्लीट होते हुए मुझे नज़र आ रही हैं डियर, ठीक है। ये ये आपको ये इस बुलंदी के लिए, जैसे इस सक्सेस के लिए आपको रेडी रहने के लिए यूनिवर्स बोल रहे हैं, ठीक है। एक स्टेबिलिटी भी मुझे यहाँ पर नजर आ रही है, फोर फोर वैंड्स का कार्ड मुझे ना, एक बहुत बड़ी स्टेबिलिटी, एक स्थिरता, एक टिकाऊपन, एक भारीपन आपके जैसे कहते हैं ना कि वजूद में यहाँ पर आ रहा है, क्योंकि ये साइकिल जैसे कंप्लीट हो रही है, ठीक है। और यहाँ पर काइट, काइट की भी जैसे ऊर्जा है यहाँ पर, तो काइट जैसे कहते हैं ना कि उसकी डोर को छोड़ देते हो जब आप, ठीक है, डोर को जब छोड़ देते तो वो और ऊपर की तरफ उड़ती है। तो यहाँ पर बुलंदी को छूने वाले हो डियर आप यहाँ पर, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपने अपने आप को बहुत सारी कंडीशन या बहुत सारे उसमें बांध रखा था कि मुझे ये नहीं करना, मुझे वो नहीं करना, बहुत सारी चीज़ों में आप बंधे हुए थे। जैसे आप अपनी डोर को छोड़ रहे हो, ठीक है, और जैसे आपकी पतंग और आप जैसे बुलंदी हो और सफलता और सक्सेस की तरफ उड़ते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो। जैसे कहते हैं ना कि पतंग को, डोर को जितना खुला छोड़ोगे वो उतनी ही खुले आसमान में उड़ेगी। जैसे आप अपनी आज़ादी, जैसे यहाँ पर यूनिवर्स आपके हर तरह के बंधन, हर तरह की ब्लॉकेज यहाँ पर रिलीज कर रहे हैं और आपको रेडी होने के लिए बोला जा रहा है कि बस आप खुले आसमान में आज़ादी के साथ यहाँ पर फ्लाई करने वाले हो, ठीक है। ये बहुत स्ट्रांगली यहाँ पर मैसेज आ रहा है, ओके। कोई यहाँ पर ओम का जाप करता है, ओम मंत्र का जाप करता है और बहुत ऊंचे स्वर में करते हो आप इसको, ठीक है। तो यहाँ से भी आपकी ऊर्जा, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि यहाँ पर आपकी यूनिवर्स ये ओम, ओम ही यूनिवर्स है, ठीक है। ओम में, आ, ओम में क्या गूंज रहा है, सॉरी यूनिवर्स में क्या गूंज रहा है, ओम का स्वर गूंज रहा है ओ यूनिवर्स में, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप, आप शायद उस चीज को अपने कानों तक सुन सकते हो, ठीक है। इसके लिए भी यूनिवर्स आपको रेडी होने के लिए बोल रहे हैं। जो मेडिटेशन कर रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं, ये उनके लिए मैसेज है। किसी के घर में बहुत ज़्यादा मैं अबंडेंस देख रही हूँ, पैसा आता हुआ देख रही हूँ, एक खिलखिलाने की आवाज़ मुझे यहाँ पर नजर आ रही है, हंसी वाला माहौल हो रहा है, सेलिब्रेशन हो रहा है, आपके घर में गेट टुगेदर यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। तो वो यहाँ पर रेडी रहना है उस चीज़ के लिए, तैयार रहो, ये यूनिवर्स आपकी लाइफ में देने वाले हैं, ठीक है। Thank you universe, thank you so much. कोई किसी बात से नाराज चल रहा है, अभी भी नाराज चल रहा है, तो डोंट वरी, बहुत जल्दी आपकी नाराजगी यहाँ पर दूर की जाएगी। ये यूनिवर्स आपको उस चीज़ के लिए रेडी रहने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है, कि आपको रेडी रहना है इन सब ब्लेसिंग्स के लिए, इन सब चीज़ों को, जैसे इन खुशियों को लेने के लिए, ठीक है। तो किसी की ग्लानी, जैसे गिल्टी, ग्लानी मैं बोलूँगी, जैसे बहुत आप उस चीज़ में बैठे हुए थे कि एक पर्सन इतना कुछ गलत कर जाता है और फिर भी वो मतलब इस तरीके से, तो डोंट वरी, आपसे आपका हक, आपके साथ जस्टिस यहाँ पर किया जाएगा। इस चीज़ के लिए आपको रेडी होने के लिए यूनिवर्स बोल रहे हैं। तकलीफ होती है, बिल्कुल डियर, तकलीफ होती है, तो उस तकलीफ से आपको निकाला जाएगा। आपको तकलीफ हो रही है उस चीज़ की, तो यूनिवर्स उस तकलीफ से आपको निकाल रहे हैं और उसके लिए आपको रेडी रहना है। Thank you universe, thank you so much. कभी-कभी आप अभी भी थोड़ा सा सोच विचार में डूब जाते हो, तो यूनिवर्स आपको मना कर रहे हैं, सीरियसली मना कर रहे हैं कि आपको अब किसी भी सोच विचार में डूबने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको चेंज की तरफ लेकर जा रही हैं। कोई मेडिटेशन करता है, ध्यान करता है और आप बहुत ज़्यादा झरने को देखते हो, पानी को देखते हो, तो यहाँ पर इसका मतलब ये है कि आपकी क्लींजिंग हो रही है, आपकी, आ, आपके ब्लॉकेज हैं वो हील हो रहे हैं, ठीक है, और आपकी हीलिंग यहाँ पर हो रही है। पानी हीलिंग को बताता है, वाटर हीलिंग को बताता है, तो आपकी हीलिंग की जा रही है यहाँ पर झरने के थ्रू। तो उसे, उसके लिए, उसे के लिए आपको रेडी रहना है उस हीलिंग के लिए, ठीक है। यूनिवर्स सच बता रही हूँ ना, यूनिवर्स आपसे बहुत ज़्यादा हैप्पी है, बहुत ज़्यादा खुश है। बस मुझे यहाँ पर वो कार्ड नज़र आ रहा है एंजल्स का, कि एंजल्स ऑफ ब्लेसिंग्स का। यूनिवर्स बाहें फैलाए आपको बहुत कुछ देने के लिए तैयार हो रहे हैं, आपको सिर्फ रेडी रहना है यहाँ पर, ठीक है।
किसी को ऐसा फील हो रहा था कि आपके ऊपर बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी या नकारात्मकता आपके इर्द गिर्द घूमती है, ठीक है, या कोई आपको बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता है, बहुत ज़्यादा आपको डिस्टर्ब करता है ताकि आप आगे ना बढ़ पाओ या आप अपने सपनों को पूरा ना कर पाओ या किसी चीज़ पर आप फोकस ना कर पाओ, ध्यान ना कर पाओ। तो यहाँ पर यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं कि कुछ चीज़ें जैसे आपके आपके दायरे में आ जाती हैं, आप कहीं ऐसी जगह जाते हो जहाँ से वो चीज़ें आपको इफ़ेक्ट, उस चीज़ का इफ़ेक्ट आपके ऊपर वहाँ पर आता है और वहीं से ब्लॉकेज आपकी तरफ यहाँ पर आ जाते हैं। तो थोड़ा सा ध्यान से बैठकर सोचो आप कहाँ कहाँ जाते हो, वहाँ जाकर आप क्या क्या करते हो, उन सब चीज़ों पर आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है क्योंकि ब्लॉकेज आपके वहीं से आ रहे हैं डियर। और ये इस चीज़ के लिए आपको रेडी रहना है कि यहाँ पर अब आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना है, सावधान रहना है। कोई आपके बारे में बहुत ज़्यादा कानाफूसी, जैसे आपकी बहुत कानाफूसी होती है, बहुत आपकी, आपके पीठ पीछे बहुत कुछ बोला जाता है, बताया जाता है या आपको कहीं से पता भी चलता है, ठीक है। तो उस चीज़ को यहाँ पर यूनिवर्स आपको बता रहे हैं कि ज़रूरी नहीं है कि जो सच आपके सामने आता है या आपको पता वही जो बातें आपके सामने आती वो सच हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो यूनिवर्स आपको जल्दी किसी की बातों के ऊपर विश्वास करने के लिए मना कर रहे हैं, इतनी जल्दी विश्वास आपको नहीं करना है। किसी ने आपके पीठ पीछे बहुत बड़ा गेम खेल दिया और आपको पता भी नहीं चला, इतना बड़ा गेम खेलकर वो बंदा चला गया, लेकिन यूनिवर्स इस जस्टिस, ये जस्टिस आपके साथ के उसका भांडा फूटने वाला है। जिसने भी बहुत बड़ा गेम खेला आपके साथ में, बस उसका जैसे कहते हैं ना कि उसका खेल खत्म हो रहा है और उसका भांडा फूटने वाला है। और ये आप उस चीज को देखोगे और इस चीज के लिए आपको रेडी रहना है डियर। ये यूनिवर्स जैसे आपके साथ प्रॉमिस कर रहे हैं कि आपको, आपको किसी भी तरीके से किसी के साथ भी इन्वॉल्व होने की कोशिश नहीं करना, आपको बस शांति से चुपचाप एक जगह जाकर खड़े हो जाना है और फिर देखना कि किसी की कुछ चीजें ऐसी जैसे खुलकर बाहर आ रही हैं डियर, और वहां से आप देखोगे कि फाइनली जैसे आपके साथ कोई अभी तक जस्टिस का वेट कर रहा है तो यूनिवर्स जस्टिस कर रहा है, ठीक है, और उसके लिए आपको रेडी रहना है। Thank you universe. आप किसी से बातें करते हो तो यहाँ पर जो मैसेज आ रहा है, आप किसी से कुछ ऐसी बातें करते हो जिसमें बहुत तुल्य होता है, बहुत मान्य होती है, जिसे बहुत भारी भरकमता वाली बात करते हो आप यहाँ पर, तो वो चीज़ें वहाँ पर बहुत अच्छे उसमें ली जाती हैं कि आप बहुत बहुत जैसे आपका आपका ऑरा बहुत पॉजिटिव है, ठीक है, और आप जिस हिसाब से कुछ चीज़ों को अपनी रख, रखते हो या दिखाते हो या बताते हो तो वहाँ पर वो चीज़ें लागू होती हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अभी तक आपकी बातों को मायने नहीं दिए जाते थे, आपका आपका कोई तुल्य नहीं था, आपका कोई मोल नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जैसे कहते हैं ना कि किसी को आपकी जैसे कहते हैं ना कि हालाँकि हीरा, लेकिन वो कोहिनूर हीरा है, ठीक है। इस चीज को शायद आपकी जो वैल्यू है वो उसी तर, जैसे आपको कोई अभी तक तराश नहीं पाया था या आपको कोई अभी तक सच्चाई क्या है, हकीकत क्या है, वो समझ नहीं पाए थे। तो इस चीज के लिए आपको रेडी रहना है कि आप कौन हो, आपका मूल्य क्या है, आपकी कीमत क्या है। आप आ, आप जैसे हर किसी को अपना बनाते हो, हर किसी को अपनी बातों को शेयर करते हो यहाँ पर, तो ये आम इंसान नहीं हो सकते, ठीक है। इसके पीछे भी यूनिवर्स का बहुत बड़ा संकेत है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप वही कर रहे हो जो यूनिवर्स आपसे करवा रहे हैं। आपकी लाइफ में कुछ भी अलग नहीं हो रहा है, ठीक है। जो कुछ भी हो रहा है आपकी लाइफ में यहाँ पर सब यूनिवर्स की निगरानी में हो रहा है, ठीक है। और इस चीज के लिए आपको रेडी रहना है कि यहाँ पर जो चीजें, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कुछ ऐसा है जो आपको शॉकिंग लग सकता है, जो वहां पर अचंभित हो सकते हो आप यहाँ पर कि आ, मतलब आपने किसी के लिए बस इतना सा एफर्ट डाला है और रिटर्न में आपके लिए इतना कुछ आ रहा है, ओके। तो ये बहुत बड़ा एक जस्टिस है आपके लिए यूनिवर्स का, क्योंकि यूनिवर्स आपको आपको बेशक ऐसा लग रहा होगा कि ये सब मेरी लाइफ में क्या हो रहा है, मुझे नहीं पता किसके साथ ये मैसेज रेजोनेट होगा, आ, लेकिन यहाँ पर आ रहा है ये मैसेज कि आप आ, किसी के लिए इतना सा एफर्ट डाल रहे हो, ठीक है, लेकिन आपके लिए ऐसा लग रहा है कि, कि मैंने तो इतना सा किया था और बदले में इतना कुछ। तो यहाँ पर यूनिवर्स बोल रहे हैं कि बच्चे ये आपका मेहनताना है, ठीक है, वो आपने इतना सा कुछ देने के लिए उसके पीछे का परिश्रम देखो, ठीक है, उसके पीछे की आ, पीछे का आप जाओ कि आपने उसके लिए कितना हार्डवर्क करा है, कितनी मेहनत यहाँ पर करी है, ठीक है। तो उस चीज को इग्नोर नहीं करना है आपको। किसी किसी के लिए है शायद ये मैसेज कि आप अपनी कीमत नहीं समझ पा रहे हो, अपने आप को यहाँ पर देख नहीं पा रहे हो। एक छोटी सी स्टोरी में यहाँ पर आपको सुनाती हूँ। एक पेंटर था, ठीक है, तो एक पेंट उन्होंने एक एक लेडीज की पेंटिंग करी, ठीक है। उन्होंने बोला कि इसके इतने डॉलर्स होते, काफ़ी हैवी अमाउंट उनसे ली उन्होंने। तो वो बोले आपको दो सेकेंड नहीं लगे इस पेंटिंग को बनाने में, ठीक है। तो वहां पर वो पेंटर बोलता है कि मैडम आपको लग रहा है ऐसा कि मुझे दो मिनट, लेकिन मेरी मेहनत, मेरी इस पेंटिंग को बनाने के लिए मैंने जितना हार्डवर्क करा, मेहनत लगी है, वो नहीं दिखाई दी है आपको, वो नहीं देख रहे हो आप यहाँ पर, ठीक है। तो किसी का कुछ है शायद यहाँ पर इस कहानी से रिलेटेड या इस मैसेज से रिलेटेड, मुझे नहीं पता, जिससे मैसेज रेजोनेट हो रख लेना। Thank you universe. किसी को यहाँ पर ये मैसेज आ रहा है कि आप थोड़े है ना, आपके जो गहने हैं, आपके जो ज्वेलरी होती है, गहने होते हैं, और मतलब आप थोड़ा सा बस इधर उधर रखकर भूल जाते हो, लेकिन आप ध्यान रखा करो थोड़ा सा अपनी जो कीमती बेशकीमती जो चीज़ें होती है ना, जो काफ़ी हैवी होती हैं, जैसे ज्वेलरी होती है हमारी, छोटे छोटे जो हमारी रिंग्स होती हैं, ठीक है, वो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जैसे आप कहीं पर भी रख के भूल जाते हो, ठीक है, तो उसे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। ये किसी के लिए यहाँ पर मैसेज आ रहा है। Thank you universe. कोई मुझे यहाँ पर लिखता हुआ नजर आ रहा है, कोई कुछ लिख रहा है यहाँ पर, ठीक है, तो रेडी यहाँ पर रहना है, कुछ बहुत बड़ा आप यहाँ पर आ, करने वाले हो। कभी-कभी कंफ्यूज हो जाते हो, रुक जाते हो, कोई बात नहीं, वो कंटिन्यू करते रहो आप यहाँ पर। आप अपने पास्ट को छोड़कर फ्यूचर में बहुत लंबी छलांग लगाने वाले हो और उसके लिए आपको रेडी यहाँ पर रहना है। यूनिवर्स आपसे बहुत ज़्यादा खुश है, बहुत ज़्यादा हैप्पी है, ठीक है। इस चीज़ को दिलो दिमाग में आप बिठा लो, ठीक है। आपके ब्लॉकेज बहुत बने, आपको आगे बढ़ने के लिए रोका बहुत गया है, लेकिन यूनिवर्स जानते हैं कि आपको जितना रोका जाएगा आप उतना ही आगे बढ़ोगे। तो यूनिवर्स नहीं डरते हैं, आपके लिए ब्लॉकेज बनाए जा रहे हैं, ठीक है, तो आप वो ब्लॉकेज ही आपको पावरफुल बना रहे हैं। वो ब्लॉकेज से ही आपको पता चल रहा है कि आप क्या कर सकते हो, कितनी पावरफुल सोल हो, कितनी पॉजिटिविटी है अंदर आपके, कितनी शक्ति है आपके अंदर कि आपने कैसे कैसे सिचुएशन को यहाँ पर पार कर लिया है। और आप अब कुछ ऐसा करने वाले हो कि जहां पर आपको, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि जो शायद आपकी भी समझ से परे है और उस चीज के लिए आपको रेडी रहने के लिए बोला जा रहा है। किसी के हाथों में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, इचिंग होती है यहाँ पर, तो आपके लिए बोला जा रहा है कि यहाँ पर थोड़ा सा नारियल का तेल लगा लिया करो आप हाथों में।
किसी का ललाट देख रही हूँ मैं यहाँ पर, ललाट यहाँ पर मतलब हाँ, जैसे फोरहेड होता है, ये पहले भी मैसेज आया था डियर। तो यहाँ पर आपका आपका भाग्य, आपका किस्मत, जैसे यहाँ पर किस्मत आपका साथ दे रही है, ठीक है। अब जो भी आप कुछ भी करोगे उसमें आपको चाहे इतना सा भी एफर्ट डालोगे आप उसमें उसमें सक्सेस आपको मिलेगी यहाँ पर, ठीक है। और इस चीज़ के लिए आपको रेडी रहना है। किसी भी चीज़ के तर्क वितर्क में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप तर्क वितर्क में जाओगे कि सच क्या है, झूठ क्या है, करना है कि नहीं करना है, तो फिर आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, ठीक है। उस चीज़ से अपने आप को बाहर निकालो। किसी की गोद भराई हो रही है यहाँ पर, किसी को कोई विश यूनिवर्स ने बहुत जल्दी पूरी कर दी है, तो उस चीज़ को आप सेलिब्रेट करते हो मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो। ओ शिट, माय गॉड, मुझे मुझे बोला जा रहा था कि इस कैंडल को रख दो और मैं रख नहीं रही थी। माय गॉड, हार्ट बन चुका है यहाँ पर, तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपका हार्ट चक्र ओपन हो रहा है, ठीक है। आपके दिल में जो भी आ, किसी चीज़ को आप लेकर बैठे हो, किसी पार्टनर की बातों को लेकर बैठे हुए हो, तो वो सब चीज़ें आपके दिल से निकलने वाली हैं। आपके कुछ छोटे-छोटे ऐसे ब्लॉकेज हैं जो हील होने वाले हैं, तो उसके लिए आपको रेडी रहना है। आपको बहुत इंट्यूशन आते हैं, लेकिन आप शायद बिलीव नहीं कर रहे हो, विश्वास नहीं कर रहे हो, तो उन, उन, उन इंट्यूशन के ऊपर आपको बिलीव करना है। किसी के लिए यहाँ मैसेज है कि आप अपनी लाइफ का कुछ ऐसा काम करने वाले हो, आ, मतलब कुछ ऐसा कर रहे हो कि जहाँ पर आपको, मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन आपको मिलने वाला है, ठीक है, बहुत शाबाशियाँ आपको मिलने वाली है, उसके लिए आपको रेडी रहना है। कोई यहाँ पर अपनी शॉप खोलना चाहता है, अपना खुद का पार्लर खोलना चाहता है, या शॉप या कुछ न्यू स्टार्ट करना चाहता है, कुछ भी हो एक्सपाइजेड, तो यूनिवर्स जैसे उसके लिए आपको बोल रहे हैं कि रेडी हो जाओ, वो बहुत जल्दी आपका ओपन होने वाला है। Thank you universe.
किसी के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको दूध की बनी हुई मिठाइयाँ, ठीक है, अब ये कुछ भी बहुत सारी दूध से ही बनती है सारी मिठाइयाँ, तो वो आपको डोनेट करने के लिए बोला जा रहा है। किसी के लिए यहाँ पर ये मैसेज है, वो कभी भी कर सकते हो आप, क्योंकि जितना मीठा आप शेयर करोगे, सर्व करोगे, उतनी ही मिठास आपके जीवन पे आएगी, आपकी जुबान पर आएगी और आपके जीवन में आएगी। कोई यहाँ पर बहुत ज़्यादा खूबसूरत सोल है, लेकिन वो अपनी खूबसूरती पे आप बिलीव नहीं करते हो, आप विश्वास नहीं करते हो, तो यूनिवर्स आपको बता रहे हैं कि क्यों नहीं करते हो। जब आप अपनी खूबसूरती को इग्नोर करोगे, अपने मन की खूबसूरती, अपने बॉडी की खूबसूरती, इसको इग्नोर करोगे, तो फिर वो चीज़ें आप बाहर कैसे ला पाओगे, ठीक है। तो आपको सबसे पहले अपनी अपनी नज़रों को अपने ऊपर यहाँ पर घुमाओ। किसी का ताला खुलता हुआ मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है, की नजर नहीं आ रही लेकिन ताला जरूर खुल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी से, किसी के प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ ब्लॉकेज हैं या कुछ कोर्ट केस चल रहा था कि जहाँ पर ताला लगा हुआ था, वो चीज़ें बाहर नहीं निकल पा रही थी, ठीक है, या उसका कोई फैसला नहीं हो पा रहा था, तो यूनिवर्स उसका फैसला बहुत जल्दी करने वाले हैं, उसके लिए आपको रेडी रहना है। ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स आपकी तरफ यहाँ पर आ रही है और हो सकता है ये 10-15 दिन के अंदर ही आपको ये कोर्ट केस की खुशखबरी आपको मिल जाए। ये यूनिवर्स का बहुत बड़ा मैसेज है, बहुत स्ट्रांगली मैसेज है, इस चीज़ के लिए आपको रेडी रहना है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप काफ़ी चेंजेस अपने अंदर करना चाहते हो, ठीक है। अब आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अब आप अपने आप को आ, उस मुकाम पर, उस जगह पर देखना चाहते हो जहां पर यूनिवर्स इतना, इतने काफ़ी टाइम से आपके साथ ये मेहनत कर रहे थे, ठीक है, कि आप उस जोन में तो आओ कि आप अपने आप को चेंज कर सको, ठीक है। यहाँ पर मैं कह सकती हूँ आपका बॉडी, आपका माइंड, आपकी सोल, कि फाइनली अब आप अपने आप को चेंज करना चाहते हो कि हाँ मुझे अपनी, अगर आपकी बॉडी में कुछ ऐसा हील करने वाला कुछ ऐसा है पेट पार्ट है तो उसे आप हील करोगे, ठीक है। या अपने माइंड में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर आप मेडिटेशन करोगे, या अपनी सोल के लिए, अपनी सोल के लिए जैसे जैसे आपको कहाँ से खुशी मिलती है, शांति मिलती है, तो वो वहाँ पर वो काम आप करोगे। और यही यूनिवर्स आपको चाहते थे और इसी के लिए ही आपको रेडी रहना है। मेरी रीडिंग बहुत डीपली निकलती है, मैं ऊपर ऊपर से मैसेज नहीं देती हूँ, इसलिए बहुतों को शायद वो ऊपर से निकल जाती है रीडिंग, पर सॉरी जो मुझे मैसेज मिलते हैं यहाँ पर मैं वही देती हूँ।
कोई किताबें बहुत पढ़ता है, बहुत रीड करता है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है किताबों से थोड़ा सा निकलो और अपने चेहरे पर, अपने, अ, अपने ऊपर थोड़ा सा फोकस करो, अपने आप को देखो। यहाँ पर यहाँ पर मुझे भाग्य, आपका भाग्य बहुत कुछ, अ, आपको, आपको जैसे आपके भाग्य का यहाँ पर मिलने वाला है। अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपका, माय गॉड, यहाँ पर जैसे आप भाग रहे थे अपने के मुझे कब मिलेगा, कब होगा, कैसे होगा, जैसे आप शायद उस कब वाली ऊर्जा से निकल रहे हो। जब ये कब वाला हम वैन, वैन कब ये लगा देते हैं ना, तो हमारा भाग्य हमसे भागने लगता है डियर, ठीक है, कि कब होगा कब होगा, क्योंकि वेट, वेटिंग मोड में आ जाते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अभी तक आपका भाग्य आपसे भाग रहा था, लेकिन यहाँ पर अब मैं जो देख रही हूँ यहाँ पर कि आपका भाग्य आपके पीछे भागेगा, क्योंकि आप कब वाली ऊर्जा से निकल चुके हो, ठीक है। यहाँ पर जो देख रही हूँ ना मैं, आपने आपका माइंडसेट इस तरीके से सेट कर लिया है कि अब मुझे वेट नहीं करना किसी बात का भी, या किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना। जो कुछ करना है मुझे अपने, अपने आधार पर करना है, अपनी मर्जी से यहाँ पर करना है। तो जब हम उस जोन में चले जाते हैं ना डियर, तो वो कब वाली ऊर्जा से बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो ये इसी वजह से आपका भाग्य आपके पीछे भाग रहा है। अब जैसे आपका, अब आपको बहुत कुछ, बहुत कुछ रिसीव आपका भाग्य का मिलने वाला है, ठीक है, उसके लिए आपको यहाँ पर रेडी रहना है। ओके डियर, मुझे फिर इंट्यूशन आ रहा है कि रीडिंग को छोड़ना है, यहीं पे क्लोज करना है। थोड़ा सा कार्ड देखती हूँ, वरना फिर कैंडल बाउल में गिर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर thank you universe, thank you so much. किस चीज़ के लिए आपको रेडी रहना है? Thank you universe. मेरे व्यूअर्स सब्सक्राइबर्स के लिए क्या मैसेज है, किस चीज़ के लिए आपको रेडी रहना है? किसी के घर में कुछ जैसे कांच वगैरह बहुत टूटते हैं, बाउल बहुत टूटता है या कांच की चीज़ें बहुत गिरती हैं, तो डोंट वरी, आप उसमें टेंशन ना लिया करो। कांच का टूटना शुभ होता है, ठीक है, कि वहां पर आपका कोई ब्लॉकेज है तो वो रिलीज हो रहा है। जजमेंट, न्याय, क्या बोलूं मैं यहाँ पर, Oh God, nine of swords, ace of pentacles. ये यूनिवर्स बोल रहे हैं इसके लिए आप रेडी हो जाओ, रेडी हो जाओ। ऐलान हो चुका है, परमिशन मिल चुकी है, सब कुछ तैयारियाँ हो चुकी है, रेडी हो जाओ। जिस चीज़ के लिए अभी आप परेशान हो रहे हो, दुखी हो रहे हो, जो भी आपकी परेशानी है, दिक्कत है, या किसी चीज़, अगर जो नेगेटिविटी का जो मुझे यहाँ पर मैसेज आया था आपके लिए यहाँ पर, ठीक है, तो वो अगर कोई नेगेटिविटी है, कोई ब्लॉकेज है यहाँ पर, तो आप अगर आप किसी चीज़ को आप जैसे आपकी रूह तक जा रही थी, आपकी सोल तक वो इफेक्ट कर रही थी डियर, तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाओ। यहाँ पर यूनिवर्स ने ऐलान कर दिया है कि आपकी जो दिक्कतें हैं, परेशानी है, वहाँ से आपको निकाला जाएगा। और जो भी आपकी दिक्कतें, अगर फाइनेंशियली ब्लॉकेज है, ठीक है, या आप अपनी किसी खुद की पर्सनल प्रॉब्लम में घिरे हुए, तो आपको वहाँ से निकाला जाएगा। फाइनेंशियली ब्लॉकेज है, फाइनेंशियली कुछ आप कहीं से अर्न करना चाहते हो, तो वो अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर आपको दी जा रही है, पर उसके लिए रेडी रहना है आपको। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जजमेंट आपके लिए न्याय हो रहा है। तैयार हो जाओ, वो दे रहे हैं, वो दे रहे हैं और ये दे रहे हैं, ठीक है। आपकी जितना भी दुख है, सब जैसे कहते हैं ना, आज सारे दुखों का यहाँ पर अंत हो रहा है। सारी जितनी भी एंजाइटी है, जितनी भी नेगेटिविटी है यहाँ पर, जितने भी ब्लॉकेज हैं, वो सब आपके यहाँ पर रिलीज कर दिए जाते हैं, उसका अंत यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। तो न्याय भरपूर, जैसे कहते हैं ना कि रेडी हो जाओ बहुत सारी ब्लेसिंग्स के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्लस का साइन है, यहाँ पर प्लस का साइन है, ओके डियर। तो ये प्लस का साइन आपको बता रहा है कि आपकी एक परेशानी दूर नहीं हो रही है, आपकी जितनी भी आपने प्रेयर करी है, प्रार्थना करी है, जितना भी आपने आपके साथ गलत हुआ है, वो सब का न्याय आ रहा है, जस्टिस आ रहा है, वो सब परेशानियाँ आपकी दूर की जा रही है, क्योंकि आपने, आपने कोई गुनाह नहीं करा है, आपने कोई गलती नहीं है। अगर जो यहाँ पर अगर कोई इस गिल्टी में है कि मैंने कुछ गलत करा है, मैंने कुछ गुनाह किया है, जिसकी सजा मुझे यहाँ पर दी जा रही है, तो डियर इस बात को दिल दिमाग से आप निकाल दो। आपने कुछ गलत नहीं करा है, इसीलिए आपके जस्टिस हो रहा है, इसीलिए कुछ चीज़ों को यहाँ पर यूनिवर्स खुद आपको, खुद आपको यहाँ पर आकर जस्टिस दे रहे हैं। अभी तक जिस चीज़ से भी आप वंचित रहे हो, जिन ब्लेसिंग से आप वंचित रहे हो, जो भी ब्लॉकेज रहे हैं फाइनेंशियली, मेंटली, इमोशनली, जितने भी लोग, वो सब आपके हील यहाँ पर किए जा रहे हैं। ये एक ऐसा जस्टिस आ रहा है आपकी तरफ के जहाँ पर आप जैसे अनएक्सपेक्टेड है डियर, ये, ये अनएक्सपेक्टेड है डियर, क्योंकि यहाँ पर प्लस करके आ रहा है, दस गुना होकर आपके पास चीजें आ रही हैं। फाइनेंशियली अबंडेंस में बहुत ज्यादा देख रही हूँ डियर, अबंडेंस, इतनी अबंडेंस आ रही है आपके हाथों में, आपके हाथों में बरकत आ रही है, ठीक है। आपको मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप, आपको यहाँ पर आपकी सारी समस्याओं का समाधान, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि ईश्वर की ब्लेसिंग से मिल जाना, ईश्वर का सपोर्ट मिल जाना, यूनिवर्स का सपोर्ट मिल जाना, तो वो आपको यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। तो वो एक ऐसी, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ना कि यूनिवर्स आपकी लाइफ में दस्तक दे रहा है, यूनिवर्स अब आपको हील कर रहा है, यूनिवर्स आपकी प्रॉब्लम खत्म कर रहा है। Angel of balance, angel universe आपको बैलेंस कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। आपकी हर चीज जैसे परेशानियों को सुना जा रहा है, सेलिब्रेशन, यस, रेडी हो जाओ, तैयार हो जाओ डियर <laughs> कि आप, आपके घर में जो मैंने बोला यहाँ पर कि आपके घर में कुछ ऐसा हो रहे वाला है, गेट टुगेदर पार्टी, ठीक है, जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा हैप्पी रहोगे, खुश रहोगे, इंजॉय करोगे, ओके। आप अपनों के साथ, जैसे अभी तक मुझे ऐसा लगा कि अकेले थे, कोई चीज़ें थी जो अंदर ही अंदर आपको खाए जा रही थी, तो आपकी लाइफ में कुछ ऐसे आ, कुछ ऐसे मेंबर्स आ रहे हैं, कुछ ऐसी सोल आ रही हैं जहां पर आपको हीलिंग मिल रही है, जहां से आप बैलेंस हो रहे हो, जिसकी वजह से ये अपॉर्चुनिटीज आपको मिल रही है। फाइनेंशियली जैसे बहुत कुछ आ, आपका, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अभी तक ये जितनी भी ब्ले बहुत नेगेटिविटी से गुजर रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर आपको बहुत, आप ऐसा समझोगे कि आपकी लाइफ में कोई नया आ, बहुत सारी न्यू चीज़ें आ रही हैं, न्यू न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, न्यू मेंबर्स आ रहे हैं, न्यू सोल्स आ रही हैं, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में एक बैलेंस आ रहा है, सेलिब्रेशन यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। एंड uh, मैं यहाँ पर वन कार्ड और लूँगी। Thank you universe, thank you so much. Okay, surrender and ये तीन कार्ड्स हैं, इन्हीं को मैं लेती हूँ। सरेंडर, क्योंकि यहाँ पर जो मैंने दे अभी यहाँ पर भी बोला क्योंकि आपने सरेंडर कर रखा था, ठीक है। तो आपको जितना भी यहाँ पर बोला कि बिली आप अपने ऊपर बहुत सारी बाउंड्री लगाकर बैठे हुए थे, आप जो यहाँ पर मैंने बोल चुकी हूँ इस रीडिंग में आपके लिए कि यहाँ पर आपको आ, जैसे कहते हैं ना कि काइट काइट बना था, इसमें यहाँ पर बर्ड्स आ रहे हैं, जैसे आप खुले आसमान में उड़ रहे हो, आपकी जो भी लिमिट्स थी आपने वो तोड़ दिए, जो भी बंधन थे वो सब यहाँ पर तोड़ दिए। आपको सरेंडर कर देना है, बिल्कुल विश्वास रखो अपने ऊपर, यूनिवर्स के ऊपर यहाँ पर सरेंडर कर दो और फिर देखो आपकी लाइफ में यहाँ पर क्या आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपके साथ जिसने भी गलत करा है, बहुत गलत हुआ आपके साथ यहाँ पर, ठीक है, तो आपके लिए बोला जा रहा है कि उसे आपको माफ़ करने की यहाँ पर ज़रूरत है, क्योंकि आपके अंदर वो क्षमता है, वो हृदय है, वो प्रेम है कि आप माफ़ कर सकते हो, अदरवाइज कोई और कर नहीं सकता यहाँ पर। लक, जो मैं बोल रही थी ना कि यहाँ पर किस्मत, किस्मत आपके पीछे भाग्य, आप पहले अपने भाग्य के पीछे भाग रहे थे, लेकिन भाग्य अब आपके पीछे भाग रहा है यहाँ पर। लक, लक आपका साथ दे रहा है, किस्मत आपका साथ दे रही है। यहाँ पर डरना नहीं है, ठीक है। आपको बहुत कुछ मिलने वाला है डियर, बहुत कुछ यहाँ पर मिलने वाला है, ओके। यहाँ पर आपने, मुझे ऐसा लग रहा है यूनिवर्स से बहुत कुछ मांगा था, मैनिफेस्ट किया था ना आपने, बस रेडी हो जाओ, जो भी मांगा था वो आपको यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी रखना अपने थॉट्स में, जो भी विजुअलाइजेशन कर रहे हो यहाँ पर, उसके इर्द गिर्द आपको घूमने की यहाँ पर ज़रूरत है, ठीक है। आपको बहुत जल्दी आपको वो देखने के लिए मिल जाएगा। ओके डियर, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like comment subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर किया करो। बाय।